डियर स्टूडेंट्स, linked list के जो थर्ड टाइप है वो है सर्कुलर linked list. अब linked list का आपने फर्स्ट पार्ट देखा सिंगली linked list, उसके बाद आपने देखा डबली linked list, और आपने दोनों का स्ट्रक्चर क्रिएट कैसे करते हैं वो भी देखा आपने, और इस तरीके से linked list की जो कंसेप्ट है वो भी देखा आपने। हम लोग एक, एक और लेक्चर में डिस्कस करेंगे linked list की इंपॉर्टेंस क्या है और ये एरे से ज़्यादा क्यों इसका जो है इम्पोर्टेंस है। ठीक है, एरे में क्या लिमिटेशंस थी और इसमें क्या नहीं है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आज जो है थर्ड यानी कि लास्ट पार्ट पे टाइप पे हम डिस्कस करते हैं। लास्ट जो टाइप है वो सर्कुलर linked list है। It is a link list where all nodes are connected to form a circle. अब ये चूँकि सर्कुलर है तो इससे ये समझ में आता है कि जो भी linked list हम इसमें ड्रॉ करेंगे, बहुत सारे नोड्स को मिला के लिंक करेंगे तो हमारा linked list हो जाएगा। अब जो लास्ट वाला जो नोड होगा वो पहले नोड से लिंक्ड हो जाएगा, that means वो एक सर्कल बन जाएगा, इसीलिए इसको हम क्या कहेंगे, सर्कुलर कहेंगे। ठीक है ना। उसके बाद है there is no null at the end, यानी कि एंड में कोई नल नहीं होगा, चूँकि लास्ट वाला पहले वाले से लिंक्ड हो रहा है इसलिए नल नहीं होगा उसमें। नेक्स्ट देखेंगे any node can be starting point, किसी नोड को भी हम जो है स्टार्टिंग पॉइंट बना सकते हैं। ठीक है, किसी भी नोड को हम स्टार्टिंग पॉइंट बना सकते हैं। अब देखते हैं सर्कुलर linked list जो है ये can be a singly circular और डबली सर्कुलर, यानी सर्कुलर linked list सिंगल के सिंगल के साथ भी बना सकते हैं और डबल के साथ भी बनाते हैं, तो उसको हम सिंगली सर्कुलर कहेंगे, और डबल linked list के साथ बनाएँगे उसको क्या कहेंगे, डबली सर्कुलर कहेंगे। अब इसके ग्राफिकल व्यू देखते हैं। हमारे पास सिंगल linked list में यहाँ मान लीजिए यहाँ पे node one, node two, node three, node four है। नोड वन जो है नोड टू के एड्रेस को कंटेन करता है, नोड टू जो है नोड थ्री के एड्रेस को कंटेन कर रहा है, नोड थ्री जो है नोड फोर के एड्रेस को कंटेन कर रहा है और नोड फोर के एड्रेस को नोड वन कंटेन कर रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नोड फोर के बाद कोई नोड नहीं है, लेकिन इसका वैल्यू जो है नल नहीं है इसके लिंक पार्ट में। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका लिंक पार्ट जो है नोड वन के साथ यहाँ पे लिंक्ड है और नोड वन का जो एड्रेस कंटेन करेगा कौन, हेड करेगा। ठीक है, यानी कि एक पॉइंटर करेगा। उसी तरीके से डबली linked list का भी जो ग्राफिकल व्यू आपके सामने है, आप देखें ये डबली linked list है, एक दो तीन, ये तीन नोड है और पहला नोड दूसरा नोड के एड्रेस को कंटेन कर रहा है और दूसरा नोड पहले एड्रेस को कंटेन कर रहा है। उसी तरीके से दूसरा नोड तीसरा नोड के एड्रेस को कंटेन कर रहा है और तीसरा नोड पहले दूसरे वाले नोड के एड्रेस को कंटेन कर रहा है। और लास्ट में देखें थर्ड नोड जो है वो उसका लिंक पार्ट जो है किसमें, किसका एड्रेस कंट्रोल कंटेन कर रहा है, ये फ़र्स्ट वाले का, और फ़र्स्ट वाले का यहाँ पे देखें आप थर्ड। तो इस तरीके से एक सर्कल बन रहा है तो हम इसको क्या कह सकते हैं, सर्कुलर linked list. ध्यान रहे सर्कुलर linked list जो है वो सिंगल सिंगली के लिए भी काम आ, काम करेगा और डबली के लिए भी काम करेगा। इसी तरीके से ये तीन तरह का होता, हमने चार तरह का बताया था आपको शुरू लेक्चर में, तो यही चार तरह का हो गया, इसको भी हम अलग कह सकते हैं। लेकिन चूँकि बहुत सारे जो ऑथर्स है वो तीन ही तरह का बताते हैं अपने बुक में, singly link list, doubly link list and circular link list. तो इस तरीके से आपका जो बेसिक कंसेप्ट है linked list से रिलेटेड वो खत्म हो गए। अब हम लोग जो है इसकी एक एक प्रोग्राम एग्जाम्पल्स के थ्रू तीनों का करेंगे, ठीक है। चले नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम आपसे मिलते हैं। Thank you very much.